हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ indrakshi. indrakshi dham में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए आज का पंचांग भी देखते हैं। 29 अगस्त सन 2020, दिन शनिवार, भाद्रपद शुक्ल पक्ष, संवत 2077, तिथि एकादशी, नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा, राहु काल 9 से 10:30, दिशा शूल पूर्व दिशा। आज दर्शकों बहुत पवित्र दिन है। आज जल-झूलनी एकादशी भी है और आज वामन जयंती भी है। भगवान विष्णु की पूजा करने का आज बहुत सुंदर अवसर है। हरि के स्मरण का आज बहुत सुंदर सुंदर अवसर है। हम भगवान हरि को जितना भजते हैं, ये मान के चलिए ईश्वर की कृपा से हमारे कष्ट कटते रहते हैं। आज के दिन जो हरि नाम का संकीर्तन करता है उसे बहुत पुण्य के फल की प्राप्ति होती है। आज के दिन जो गजेंद्र मोक्ष का पाठ करता है, आज श्री हरि के 108 नाम जपता है, गजेंद्र मोक्ष का पाठ करता है, बहुत सुंदर फल की प्राप्ति होती है। आज के दिन मीठा आटा भून करके कसार जिसको कहते हैं, कदरी फल के साथ जो वितरण करता है उसे बहुत अच्छा लाभ मिलता है। मेरे दर्शकों, हमारे ऋषियों ने कोई ऐसा दिन नहीं छोड़ा कि जिस दिन में उन्होंने ये प्रयास न किया हो कि मेरे बच्चों को, हमारे बालकों को, हमारे देश के लोगों को, इस भारतवर्ष के हर नागरिक को कोई ना कोई पुण्य की प्राप्ति होती रहे। कहने वाले तो कह देते हैं कि आपके इतने व्रत हैं, इतने तीज हैं, इतने त्योहार हैं। अरे भाई, व्यक्ति भी तो बहुत पैसा कमाने का प्रयास करता है। मैं ये भी कमा लूँ, ये भी कमा लूँ, दौलत भी कमाऊँ, धन भी जोड़ूँ, गोल्ड भी जोड़ूँ, प्लॉट भी खरीदूँ, ये भी। ऐसे ही हमारे ऋषियों का भी मंतव्य रहा कि एकादशी भी करो, द्वादशी भी करो, ये भी करो, जन्माष्टमी भी करो, राधाष्टमी भी करो, सब करो, है ना। तो ऋषियों का भी तो मन हमारे प्रति रहा है। जैसे एक पिता को लालच होता कि मैं अपनी संतानों के लिए सब कुछ कर जाऊं, ऐसे हमारे ऋषियों ने हजारों वर्ष पूर्व सब कुछ तय कर दिया कि बेटा आज ये एकादशी आएगी, उस दिन उस समय में उस नक्षत्र में यदि तुम ऐसा करोगे तो तुम्हें बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। बस इतनी सी बात है। और हम सब कुछ थोड़ा-थोड़ा करेंगे तो हमें बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आज के दिन मीठा आटा भुना हुआ चींटियों को जिमाना भी बहुत अच्छा होता है। आज के दिन तुलसी पर दीप जलाना घी का और तुलसी माता के 108 नाम दोहराना, पढ़ना, जपना बहुत अच्छा होता है। आज के दिन गायत्री मंत्र की ग्यारह माला करना अपने आप में अद्भुत संयोग पैदा करता है। आज के दिन मैंने बताया ना, पीले रंग पीले रंग के लड्डू बांटना, पीले रंग की मिठाई बांटना, पीले रंग का तिलक लगाना, पीले रंग के हल्के फुल्के वस्त्र पहनना, ये भी शुभता की शुमारी बढ़ाते हैं। आज के दिन भगवान श्री हरि को दिन भर भजना, चलते फिरते उठते बैठते श्री हरि श्री हरि श्री हरि श्री हरि भी जपते रहोगे ना तो आपके घर में श्री भी उत्पन्न होंगी और आपके घर में भगवान हरि का भी चरण पड़ेगा, लक्ष्मी की भी प्राप्ति होगी और लक्ष्मी पति हैं तो दोनों तरह की आपको प्राप्ति होगी। आज के दिन कदापि भूल कर भी आप नॉन वेज ना खाएं, कभी नहीं खाना चाहिए। लेकिन देखो भाई, मानता कोई नहीं है, सबका अपना अपना मन है, अब क्या कह सकते हैं आपके लिए हम, लेकिन कम से कम आज के दिन तो आप मान जाया करें। आज के दिन अल्कोहल का यूज़ ना किया जाए। आज के दिन जो लोग सिगरेट बीड़ी, सिगरेट ये सिगरेट बीड़ी आदि पीते हैं उसका प्रयोग ना किया जाए। वैसे तो कभी भी ना किया जाए, लेकिन धीरे धीरे छोड़ोगे तो भगवान आपको और ऐसा सत्य देंगे, ऐसी बुद्धि देंगे, शक्ति देंगे, आप बिल्कुल छोड़ दोगे। आज के दिन गौ माता की सेवा, गौ माता को आटे की लोई, गौ माता को गुड़, आज के दिन गौ माता को मीठी रोटी जो भी खिलाता है बहुत अच्छा उसे लाभ मिलता है। गौ माता से मोख और शुभ आशीष की प्राप्ति होती है। आज के दिन से किसी भी सदग्रंथ की प्राप्ति कर सकते हैं। जैसे आज के दिन से बहुत लोगों का मन होता है हम पुराण पढ़ें। कितने पुराण हैं हमारे? अट्ठारह पुराण हैं। वो पुराण कितने हैं? वो भी अट्ठारह है। ठीक है, तो महर्षि वेद व्यास जी ने कितना लिखा हम लोगों के लिए। और महर्षि वेद व्यास जी आपको मालूम है ना कितने चिरंजीवी हैं? आठ। उनमें से एक महर्षि वेद व्यास जी भी हैं, जैसे हनुमान जी भी चिरंजीवी हैं। और महर्षि वेद व्यास जी कौन है? ये हरि का ही अवतार है, विष्णु का ही रूप है। समझे आप? बहुत लिखा उन्होंने, कोई भी ग्रंथ ऐसा नहीं है जो उनकी लेखनी से ना गुजरा हो। वेद लिखे, पुराण लिखे, उपपुराण लिखे। श्रीमद् भागवत गीता की बात कर लें तो कहने का भाव वास्तव में कृपा हुई है उनकी हमारे संसार पर, संसार के ऊपर। तो आज के दिन वेद व्यास जी को नमन करना, आज के दिन वेद व्यास जी का नाम लेकर के शिव पुराण पढ़ना प्रारंभ करना, आज के दिन से गीता का एक एक अध्याय पढ़ना, मतलब चाहे वो आप दस दिन में पढ़ें, बीस दिन में पढ़ें, पर शुरुआत आज के दिन से करना बहुत अच्छा माना जाता है। तो दर्शकों को ज़्यादा नहीं बताते हुए इन्हीं में से जो कुछ आज के दिन आप कर लेंगे बहुत अच्छा रहेगा। और जिन आपके घर में आपकी दादी का, काकी का, नानी का, मामा का, मामी का, पापा का, मम्मी का, आपका, किसी का भी यदि एकादशी का आज के दिन व्रत है, उनकी सेवा करें, उनके कामों में हाथ बटाएं, उससे भी आपको पुण्य की प्राप्ति होगी। और हरि की बात की है, आइए हरि से जुड़ते हैं। दो मिनट के लिए हमारे संग जुड़ें भगवान श्री कृष्ण की ध्यान साधना से।
ॐ करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, बांके बिहारी का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो दर्शकों, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, तो जितना भी आपसे हो सके हमें हमेशा शुभ कर्म करने के लिए लालायित रहना चाहिए और हमेशा अशुभ कर्म से हमें अपने आप को बचाने का प्रयास करना चाहिए। हाथ की रेखाएं, जन्म कुंडली के ग्रह, आपके बलवान हो जाएंगे यदि जीवन में आप शुभ कर्म करने की तरफ आपका मन अग्रसर रहे और इस प्रकार के जितने भी व्रत उपवास आदि आते हैं उसमें कुछ ना कुछ आपका मन जरूर जाए तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। ज़्यादा ना कहते हुए कल फिर मिलेंगे किसी और सब्जेक्ट के साथ। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय माँ indrakshi.
गुरु जी से मैं तब से जुड़ा हूँ जब, जब से वो एक चैनल आती थी पी सेवन, उसके उसी से मैं जुड़ा हुआ था। और गुरुदेव से हमारी जब मुलाकात हुई तो मैं आश्चर्यचकित रह गया। जब उन्होंने हमसे बताया कि आपके साथ ऐसे ऐसे हुई तो मैं इतना आश्चर्य हो गया कि इन्हें कैसे मालूम, और इतना बढ़िया इन्होंने बताया इन्होंने, जिसके वजह से मैं आज तक उनसे प्रभावित हूँ। और इनका बन-, बताने का शैली वगैरह इतनी बढ़िया है जो हम अपने क्लास के टीचर से भी उतना बढ़िया नहीं समझ पाते थे। ये हमें बहुत पसंद आई। और दूसरी बात कि इनके साथ जितने भी मैं जुड़ा, जब से जुड़ा रहा, जो भी समस्या आई मैं बहुत ही अच्छा तरह से मेरे सॉल्व होते चले गए और आज तक हमारे स-, मैं उनके आशीर्वाद से मैं बहुत सुखी हूँ।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।